Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका अंग्रेजी कक्षा 7 जो आपको भरने के लिए दी गई है 2023-24 में। इसके हम पार्ट 8 का हल देखने वाले हैं। इससे पहले हम 1 से लेकर 7 तक के पार्टों का अपलोड कर चुके हैं और वैसे तो हमने यहाँ पर संपूर्ण पुस्तक का हल डाल दिया है, तो आपको किस प्रकार देखना है ये हम लास्ट में बताएंगे आपको, तो आप वहाँ तक देखिए। तो देखिए पार्ट 8 दिया है, तो इसमें दिखा है पार्ट 8 में आपका दिखा है द ओलंपिक चैम्पियन नाम दिया गया है इस पार्ट का, इस प्रकार से ये होने वाला है। तो आइए इसका क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा है। तो ये हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाले हैं, तो इनको देखते हैं पहले तो क्या दिए गए हैं। तो यहाँ पर लिखा है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, सही विकल्प चुनकर लिखें। तो पहला क्वेश्चन लिखा है the Olympic games are held one in year, once in year, कितने में रखा जाता है, 5 ईयर्स, 3 ईयर्स या 4 ईयर्स। तो कितने सालों के बाद ये रखा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, 4 years. Bobby Paris Peers was born in, किस में जन्म लिया था यहाँ पर, तो सिडनी, लंदन या इटली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिडनी। तो ठीक है, ये आंसर है आपको दिख रहे होंगे, तो इन पर आप अच्छे से टिक कर लीजिए, वो जो नीचे वाली लाइन है इन पर लिख लीजिए। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा अगला। तो देखिए क्वेश्चन क्या दिए गए हैं। तो यहाँ पर लिखा है क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा देखते हैं। तो when was Olympic sports festival in Greece held, यानी कब रखे जा गए थे, तो यहाँ पर लिखेंगे 776 बीसी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 4, where was Bobby Peers born, कहाँ जन्मा था, तो इन सिडनी, जो कहाँ पर पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है which country did Ken Meyers belong to, Ken Meyers कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो अमेरिका। तो ये आंसर हो जाएगा पाँचवें का। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं छठवां, ये रहा क्वेश्चन number 6, who won everybody's heart, यानी किसने सबका दिल जीत लिया, तो इसका हो जाएगा बॉबी। इसके बाद अगला क्वेश्चन 7, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 7। वीडियो को लिखकर आप अच्छे से रोक रोक कर लिख लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 7, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर आपको 1 से 2 वाक्यों में लिखने हैं। तो यहाँ पर लिखा है which bird came into the path of Bobby's boat and when, तो इसका हो जाएगा in the middle race duck and her ducklings came into the path of Bobby's boat. तो ये इसका आंसर है, अच्छे से लिखते चलिए। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन दिया है आठवां, what did the Dutch newspaper write about Bobby's Peers, तो यहाँ पर लिखेंगे he won the goodwill of children of Amsterdam. इसके बाद अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दिया गया है अपना यहाँ पर नौवां, यहाँ पर लिखेंगे for how many years did Bobby Peers complete in races. तो यहाँ पर रेसेस हो जाएगा, तो इसका लिखेंगे Bobby Peers completed 33 years in race, यानी उसने कितने साल यहाँ पर 33 साल पूरे किए थे। टेन क्वेश्चन, तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 10। When did Bobby Peers stop taking part in sports, यानी उसने खेल में भाग लेना कम बंद कर दिया था। तो इसका लिखेंगे Bobby Peers stopped taking part in sports in 1945, यानी 1945 से उसने भाग लेना बंद कर दिया था खेलों में। अगला क्वेश्चन, भाई वा यहाँ पर why are the games called Olympic games, यानी खेलों को ओलंपिक गेम क्यों कहते हैं। तो इसका आंसर लिखेंगे an Olympic sports festival was held in Greece in 1976 BC at Olympia, therefore this sports festival was called Olympic games. सबसे पहले 1976 बीसी में यानी ईसा पूर्व ओलंपिया में रखा गया था गेम फेस्टिवल, इसलिए इसे हम क्या कहने लगे हैं, ओलंपिक। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर होने वाला है 12वां। देखिए इसको क्या लिखा है, तो यहाँ पर 12वां क्वेश्चन दिया गया है, use the information about Bobby Peers given below and write sentence. तो यहाँ पर आपको इन क्लू की वजह से आपको यहाँ पर सेंटेंस में आपको भरना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा at the age of 6, यानी 6 साल की उम्र में यानी पी-, बॉबी पियर्स ने क्या किया था। तो यहाँ पर लिखेंगे at the age of 6 ही वा, यहाँ पर ही वॉन फर्स्ट रेस, यानी 6 साल की उम्र में उसने पहली रेस जीती थी। इसके बाद दूसरा है at the age of 20, 20 साल में क्या किया उसने, तो इसका लिखेंगे at the age of 20, यहाँ पर 20 भी लिखना है, ये वाला लिख लीजिएगा ऑफ के बाद यहाँ पर, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा 20। 20 लिखने के बाद लिखेंगे he was the sailing champion of Australia, तो यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा, he was the sailing champion of Australia. अगला क्वेश्चन ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 3, इसी का काइंड के बारे में लिखना है, तो ही वॉज वेरी काइंड। इसके बाद लिखना है 1945 में, तो he stopped taking part in sports 1945। तो ये इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौथे का। अच्छे से लिखते चलिए। तो देखिए यहाँ पर आपको अर्धवार्षिक पेपर जो आपके जारी होने वाले हैं, यानी होने वाले हैं बहुत जल्द 9 तारीख से, तो इनको भी हमने यहाँ पर चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो आप जाकर देख सकते हैं रियल पेपर। और यदि आपने इसके 1 से लेकर पार्ट यहाँ पर 15 तक का हल नहीं देखा है तो इसके बाद एक वीडियो चलेगा, उसमें आपको बताया जाए किस प्रकार से आपको चैनल सब्सक्राइब करना है और सभी प्लेलिस्ट का जाकर एक से पंद्रह तक के पार्टों का हल देखना है। तो
और किसी भी कक्षा की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका जो आपको यहाँ पर मिली है 2023-24 में भरने के लिए सभी कक्षाओं के यहाँ पर अपलोड कर दी गई हैं। कक्षा चार से लेकर आठ तक की सभी पुस्तकें, गणित, हिंदी, अंग्रेजी जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, तो किसी भी सब्जेक्ट का यदि आपको हल चाहिए तो किस प्रकार से करेंगे संपूर्ण हल को यहाँ पर डाउनलोड और यहाँ पर देखेंगे वीडियो। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर जाकर इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, इस प्रकार से ये इस काला हो जाएगा और यहाँ पर ये घंटी दिखने लगेगी। इस पर जाके आपको दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर इसके बाद आपको यहाँ पर ये नाम दिख रहा है तैयारी जीत, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई देगा। आप में यहाँ पर जाकर क्या करना है, यहाँ पर तीसरे, यहाँ पर चौथे नंबर पर आपको दिख रहा होगा प्ले लिस्ट। यहाँ पर ये प्ले लिस्ट दिख रहा है, इस पर जाके आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको आगे दिखाई देगा। तो यहाँ पर ये पुस्तकों के नाम आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे। जो भी यहाँ पर पुस्तकें आपकी यहाँ पर कक्षा छः अंग्रेजी एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण हल, ये कक्षा पाँचवीं की अंग्रेजी पुस्तिका का संपूर्ण हल है और यहाँ पर ये आठवीं, तो सभी पुस्तकों के यहाँ पर हल डाल दिया गया है। तो आप इन पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो उस विषय के संपूर्ण पाठ यहाँ पर खुल जाएंगे। जैसे यहाँ पर हम कक्षा पाँचवीं का देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कक्षा पाँचवीं के सभी पाठ यहाँ पर खुलकर आ गए हैं। अब इन पर आप जिस भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस पर आप क्लिक करेंगे और वो वीडियो प्ले हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप सभी पुस्तकों का हल देख सकते हैं।